दोस्तों, इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं एक बेस्ट 4G Sim Router की, जो कि ये खास करके ये सब उन इलाकों के लिए है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं जो लोग गांव में हैं, शहर से दूर दराज के इलाकों में जो लोग बसे हुए हैं, किसी गांव में रहते हैं, वहां पर ब्रॉडबैंड आने की सुविधा नहीं है और खास करके जो टावर भी आते हैं, जो रेंज भी आती है वो बहुत ही कम आती है। तो उन सब इलाकों के लिए ये जो है 4G router है, 4G Sim Router है, जहां पर मोबाइल में भी टावर कम आते हैं, डाटा कार्ड यूज करते हैं उसमें भी टावर कम आते हैं, रेंज कम आती है, वहां के लिए ये बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। ये अच्छा इसलिए है कि मैं इसको यूज नहीं करता हूं, मैं तो एक्चुअली टीपी लिंक का यूज करता हूं, दो Antenna लगा करके यूज करता हूं और विश्वास मानिए इतना बेहतरीन काम करता है जो मैं यूज करता हूं कि हम लोग आठ लोग बैठते हैं, राउटर के माध्यम से हमने कनेक्ट कर रखा है और आठों लोगों को कभी ये महसूस नहीं होता कि इस वक्त नेट स्लो चल रहा है। जियो की सिम के साथ हम यूज करते हैं, कमाल का परफॉर्मेंस देता है। अगर आप भी कहीं दूर दराज के इलाके में हैं, हाँ ये उन्हीं के लिए है। काफी लोग कमेंट करते हैं उस video के नीचे, इससे बेहतर तो हम बीएसएनएल का ब्रॉडबैंड ले लेंगे, इससे बेहतर तो हम फाइबर ले लेंगे। यस, ये वहां के लिए सब सारी चीजें हैं जहां पर फाइबर लाइन नहीं पहुंची है, जहां पर बीएसएनएल की लाइन नहीं पहुंची है, जहां पर किसी भी प्रकार का वाईफाई हमको नहीं मिल सकता, जहां पर कोई प्रोवाइडर्स नहीं मिलता हमें जो ब्रॉडबैंड को प्रोवाइड करा सके। ये सब वहां के लिए है जहां पर कोई भी सुविधा नहीं है, वहां के लिए ये बहुत अच्छी सुविधाएं हैं। तो मैं जो यूज़ कर रहा हूं इस पर video मैं बना रखा हूं, इस video के लास्ट में लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। कमाल का परफॉर्मेंस है उसका, बहुत ही बेहतरीन है। लेकिन मैं इसको क्यों बेस्ट कह रहा हूं, इस पर मैं क्यों video बना रहा हूं, ये इसलिए कि मैं जहां रहता हूं, हम एक गांव में रहते हैं, यहां पर सारे ही काम होते हैं, एटीएम हो गया, जनसेवा केंद्र हो गया, सब कुछ हो गया। लेकिन जो गांव की जो मार्केट है वहां पर बीएसएनएल का ब्रॉडबैंड लोग लगा रखे हैं, लेकिन बीएसएनएल का ब्रॉडबैंड दिन में घंटा दो घंटा, एक किसी किसी दिन पूरा पूरा दिन गायब हो जाएगा, जिसके वजह से बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है कि लोगों का काम रुक जाता है, या फिर कुछ लोग जो है अपना प्राइवेट एटीएम लगा रखे हैं तो उसको इंटरनेट चाहिए ही चाहिए। दिन में पता लगा घंटों घंटों के लिए सर्वर गायब हो गया बीएसएनएल का, तो उस कंडीशन में वो एटीएम भी बंद हो जाता है, लोगों का काम भी बंद हो जाता है। तो उस कंडीशन में हमारे यहाँ की जो लोकल मार्केट है उसमें जिस हम राउटर की बात करने वाले हैं इसका भरमार लगा हुआ है। जो लोग एटीएम लगा रखे हैं वो भी इसको लगा रखे हैं, क्योंकि एक मार्केट में एक हवा सा चल गया है। कहने का मतलब यह है कि एक जब कोई लगाता है, सक्सेस होता है, तो लोग पूछते पूछते जो है एक दूसरे को देख करके जो है उसको यूज करना चालू कर देते हैं। और मैं भी उसको देखा कि परफॉर्मेंस उसका बहुत अच्छा आ रहा था, तो इसीलिए मुझे लगा कि मैं आप लोगों को शेयर कर दूं, आपके साथ भी इस टाइप की प्रॉब्लम है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। और ये है Cellexxa का। सबसे पहले हम बात करते हैं सिर्फ राउटर की, उसके बाद हम बात करेंगे ये Antenna के साथ भी आ रही है। तो जहां पर थोड़ी मोड़ी रेंज आ रही है, कम ही थोड़ी मोड़ी कम पड़ रही है, तो वहां के लिए ये बिना Antenna का ही इसके अंदर ड्यूल Antenna लगा होता है। वाईफाई के लिए एक होता है और एक मेरे ख्याल से रेंज के लिए होता होगा। तो ये बहुत अच्छा है। जहां पर रेंज आ रही है, बिल्कुल भी नहीं आ रही है तो वहां के लिए काम नहीं करेगा उतना अच्छा, लेकिन थोड़ा मोड़ा आ रही है, थोड़ी कम आ रही है तो वहां के लिए ये बहुत अच्छा हो सकता है बिना एंटीने का ही। और ये ऑल सिम को सपोर्ट करता है, चाहे जियो लगाइए, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, कुछ भी लगाइए, सभी को जो है ये सपोर्ट करता है। फोर जी, थ्री जी और एल टी ई को यह जो है सपोर्ट करता है, बिल्कुल भी आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। लाइन पोर्ट भी इसके अंदर है, यानी कि सिम के साथ में आप जो है लाइन पोर्ट से भी आप जो है कनेक्ट कर सकते हैं और लैन पोर्ट से भी आप जो है इसको यूज कर पाएंगे। और स्पेशली आपके पास या तो लैपटॉप में चलाना चाहते हैं, डेस्कटॉप में चलाना चाहते हैं, वाईफाई के माध्यम से मोबाइल में चलाना चाहते हैं, या फिर आप सीसीटीवी कैमरा वगैरह लगा रखे हैं वहां पर आप इससे कनेक्ट करना चाहते हैं, सिक्योरिटी सिस्टम लगा रखे हैं, परमानेंट उसको कनेक्ट रखना है तो वहां पर आप इसको यूज कर सकते हैं। यानी मल्टीपर्पज यूज है ये वाईफाई राउटर है, वाईफाई के माध्यम से भी आप इसको यूज कर सकते हैं और साथ में लैन पोर्ट के माध्यम से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो ये मात्र तीन हजार रुपए में आ जाता है, तीन हजार बत्तीस सौ रुपए के अंदर ये आ जाएगा, जो कि इस रेंज में आने वाला एक बहुत ही अच्छा ड्यूल Antenna का जो है ये राउटर आपके लिए हो सकता है, आप इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन उस कंडीशन में जहां पर आपकी शॉप है, दुकान है, लेकिन रेंज नहीं आती है, टावर आते ही नहीं, मोबाइल में मुश्किल से पकड़ते हैं, या फिर आप किसी घर में किसी बेसमेंट में काम कर रहे हैं और वहां पर रेंज नहीं आती है, तो वहां के लिए आप क्या करें? तो वहां के लिए आप इसी को विथ Antenna ले सकते हैं। इसके साथ में ही Antenna मिलेगा और ये जो जिसकी मैं बात कर रहा हूं, इसके साथ में जो है बारह डीबीआई का Lpda Antenna मिलता है और उसके साथ में दस मीटर जो है आपको इसके साथ में वायर मिल रहा है, यानी कि दस मीटर के रेंज में आप निकाल करके वहां से और ऊपर लगा दीजिए। ये उस जगह के लिए है, घर के अंदर जो है रेंज नहीं आ रही, घर के अंदर इंटरनेट नहीं चल रहा है, बाहर जाते हैं तो चल रहा है, वहां पर यह Antenna लगाते ही आपको जबरदस्त ये पिकअप पकड़ता है और बहुत अच्छा चलता है। उसके बाद इससे थोड़ा सा और अगले की अगर हम बात करें तो वो आ जाएगा ट्रिपल Antenna के साथ में आएगा। ये ट्रिपल Antenna के साथ मतलब राउटर के अंदर ही ट्रिपल Antenna लगा हुआ है और इसके अंदर एक्सटर्नल Antenna जो है, ये जो ट्रिपल Antenna होता है ये खास करके ये वाईफाई रेंज को बढ़ाने के लिए काम करता है, ये वाईफाई के लिए लगता है, लेकिन रेंज को कवर करने के लिए इसमें से शायद कोई एक Antenna हो सकता है और उसको और बूस्ट करने के लिए जो है आप Antenna एक्सटर्नल लगा सकते हैं। और इसको और ऊपर लेकर के जाना चाहते हैं और अच्छा क्वालिटी अगर आप चाहते हैं और बूस्ट जो है वाईफाई को चाहते हैं तो आप ये वाला मॉडल बाय कर सकते हैं। जो राउटर है वो ट्रिपल Antenna के साथ में है और साथ में बारह डीबीआई का जो है Lpda Antenna आपको मिल रहा है और पंद्रह मीटर वायर के साथ में मिल रहा है। पंद्रह मीटर यानी कि दूसरे मंजिल पर लेकर के चले जा सकते हैं और वहां से आप लगा दीजिए और जिधर भी आपका टावर जो नजर आ रहा है, जिधर टावर लगा हुआ है उसके तरफ आप कर दीजिए और उसके बाद आप इसको यूज कीजिए। इतना बेहतरीन काम कर रहा है। हमारे यहाँ जितने भी लोकल मार्केट में हैं ये एंटीने के साथ लोग लगा करके अपना जनसेवा केंद्र भी चला रहे हैं और एटीएम को परमानेंटली दे रखे हैं इसी से, ताकि एटीएम उनका पूरे दिन बंद ना हो। पहले बीएसएनएल या फिर इस तरीके का जो ब्रॉडबैंड होता है उससे लोग दे करके रखते थे तो दिन में घंटा, दो घंटा, चार घंटा, किसी किसी दिन पूरा दिन गायब हो जाता था, बहुत प्रॉब्लम होती थी। लेकिन इसको लगाने के बाद लोग बहुत ही सुखी हैं और बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं।
बहुत अच्छा काम करता है। तो इस तरीके से आप भी अगर किसी दूर दराज के गांव में हैं और इस तरह की प्रॉब्लम है, रेंज की प्रॉब्लम है, तो आप एंटीने के साथ में ये जो है 4G WiFi का ये सिम राउटर यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।